नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Kimi from BrightSkills With Kimi channel से और एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ही channel BrightSkills With Kimi पर। तो दोस्तों, आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बहुत ही ज़्यादा दोस्तों आप लोगों के घर में उन्नति हो और बहुत ही ज़्यादा आपके घर की, घर वालों की और घर के सभी मेंबर्स की जो हेल्थ है वो बहुत अच्छी रहे दोस्तों, और आपके घर में माँ लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनी रहे, गणेश जी विघ्न बाधाओं को दूर करें। और इस तरह से मेरी दोस्तों कई कामनाएँ आप सभी के घरों के लिए और घर के मेंबर्स के लिए, सभी के लिए और सभी की खुशियों से रिलेटेड ये मनोकामनाएँ हैं। जितने भी स्टूडेंट्स मेरे दोस्त हैं तो उन सभी का पढ़ाई में बहुत मन लगे, सरस्वती माँ की बहुत उन पे कृपा हो और साथ में आप सभी लोगों की जो पढ़ाई है वो बहुत अच्छे से हो दोस्तों, और आप सभी की बहुत अच्छी जॉब्स लगे और आप सब बहुत ही ज़्यादा हमेशा खुश रहे, प्रसन्न रहे, आपका जो मन है वो हमेशा खुशियों से भरा रहे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज के वीडियो में दोस्तों सबसे पहले तो हैप्पी दिवाली, और उसके बाद अब मैं आप लोगों को देना चाहती हूँ एक बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा overview जो कि दीपावली के फ्लावर्स का है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं दीपावली पे किस किस फ्लावर्स ने लक्ष्मी माता का स्वागत किया है और किस तरह से सभी फ्लावर्स खिल रहे हैं। तो वीडियो के स्टार्टिंग से ही आप लोग ये फ्रंट साइड के मैरीगोल्ड्स देख रहे हैं जो कि दोस्तों ये खिल रहे थे। आप लोग साफ देख सकते हैं कि कितने प्यारे मैरीगोल्ड्स हमारे खिले हुए हैं। नेक्स्टली दोस्तों देखिए अभी सुबह सुबह की शुरुआत है तो इतने प्यारे हिबिस्कस हमारे अभी आधे आधे से खिले हैं। देखिए कितने ज़्यादा प्यारे लगते हैं, हाफ ब्लूम्ड होते हैं जब ये, और जब फुल ब्लूमिंग करते हैं तो कितने ज़्यादा प्यारे लगते हैं। हाफ ब्लूम्ड भी इतने प्यारे लगते हैं, बिल्कुल एलमंडा के फ्लावर्स लगते हैं उस वक्त। और गाइस चलिए आगे चलते हैं तो आगे हम लोग फर्स्ट लव का फ्लावर देखेंगे। फर्स्ट लव में येलो कलर में दोस्तों इतनी ब्लूमिंग होती है, ये देखिए फर्स्ट लव के फ्लावर्स इतने प्यारे होते हैं, बिल्कुल ऐसा लगता है पाउडर पफ। और पाउडर पफ भी दोस्तों इसके सामने ज़्यादा, पाउडर पफ की खूबसूरती अपनी अलग है, लेकिन पाउडर पफ से ज़्यादा खूबसूरत फर्स्ट लव का फ्लावर मुझे लगा है। इसी के साथ दोस्तों हमारा परिजात का फ्लावर है। परिजात यानी परियों की जात, यानी परियों के परियों के बराबर दोस्तों ये फ्लावर होता है। और कहा जाता है दोस्तों अमृत मंथन के समय ये फ्लावर निकला था और समुद्र मंथन जब हुआ था विष और अमृत का, तब ये फ्लावर प्लांट उसमें से निकला था। तो ये देखिए दोस्तों कितने ज़्यादा खूबसूरत इसके फ्लावर्स हैं, कितने ज़्यादा प्यारे हैं।
और ये दोस्तों रात में ब्लूम होते हैं और फिर ज़मीन पर गिरने शुरू हो जाते हैं। अभी सुबह सुबह का समय है, इसलिए ये पूरी तरह ज़मीन पर नहीं गिरे, इनके ज़मीन पर गिरने से पहले ही हम इन्हें तोड़ लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर है ये गोरी चोरी का प्लांट, येलो बेल्स टिकोमा। गोरी चोरी का प्लांट इतना ज़्यादा दोस्तों खूबसूरत प्लांट होता है। ये देखिए इतने बंचेस में ये फ्लावर है, ये देखिए यहाँ पर। अगला प्लांट है दोस्तों हमारा एक्सोरा का। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, मॉर्निंग में हम लोगों को आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है गार्डन्स में। तो गार्डन में मैं एक्सोरा में आते ही क्या देखती हूँ, यहाँ पर लगा हुआ है दोस्तों ये पेस्ट। देखिए पेस्ट अटैक कितना ज़्यादा हो जाता है जब प्लांट का मौसम जा रहा हो और वो तभी भी ब्लूमिंग कर रहा हो। अब देखिए यहाँ पर पेस्ट लगे हैं और हमारे हेल्दी प्लांट्स भी इस प्लांट के साथ रखे हुए हैं। तो जितनी जल्दी हो सके इसमें स्प्रे करना चाहिए हमें। ये जो आप लोगों को वाइट पाउडर सा दिख रहा है, ये छोटे-छोटे पेस्ट हैं और इस पेस्ट अटैक के लिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं, ये सिर्फ नीम ऑयल का सबसे पहले स्प्रे करूँगी और उसके बाद नीम ऑयल का स्प्रे करने के बाद तीन दिन बाद फिर से इसमें स्प्रे करूँगी या दो दिन बाद इसमें फिर से स्प्रे करूँगी। अगर तब भी पेस्ट अटैक नहीं गया तो एक लास्ट टाइम दो दिन बाद नीम ऑयल का स्प्रे करूँगी और अगर तभी भी ये पेस्ट नहीं हटे, जो कि दोस्तों पॉसिबल नहीं है, हट जाते हैं, अगर ये पेस्ट नहीं हटे तो फिर मुझे इसमें अमीडा क्लोरोफीट का स्प्रे एक बार करना पड़ेगा लाइट सा, जिससे कि जो पी पत्तियां हैं वो पीली होके गिर जाएंगी और फ्लावरिंग प्लांट बंद कर देगा। तो नीम ऑयल का स्प्रे सबसे पहले करके देखिए, उसके बाद दोस्तों एमिडा क्लोरोफीट या किसी केमिकल का स्प्रे कीजिए। अगली चीज़ है दोस्तों हमारा ये अगला प्लांट है ये कॉक्सकॉम का। कॉक्सकॉम की ये वैरायटी मुझे इतनी ज़्यादा खूबसूरत लगी है दोस्तों। ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कि ऊन हो, ऊन को हम लोगों ने थोड़ा सा कट कर दिया हो और कट कर करके ये देखिए ऊन इस तरह से हो गई है। ये देखिए यहाँ पर जो वूल होता है हमारा वूल बॉल, तो इतना ज़्यादा खूबसूरत लगता है ये वाला फ्लावर, बिल्कुल वूल बॉल जैसा लगता है। मिडिल गार्डन में दोस्तों हमारे हिबिस्कस की जो जितनी भी वैरायटीज़ हैं वो इतनी प्यारी ब्लूमिंग करती हैं। तो क्रेनबेरी हिबिस्कस भी उसमें से एक है और क्रेनबेरी हिबिस्कस ने इतनी खूबसूरत ब्लूमिंग की है। एक देखिए यहाँ पर इतने प्यारे फ्लावर्स दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि कितने खूबसूरत खिले हुए हैं। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये फ्लावर्स। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वोगनवेलिया। वोगनवेलिया इतना ज़्यादा खूबसूरत लगता है गाइस, एक बार ब्लूमिंग स्टार्ट कर दे तो ढेर सारी ब्लूमिंग होती है। फिर आप लोग इन ब्लूमिंग्स को कट कर देते हैं, इन फ्लावर्स को कट कर देते हैं और उसके बाद अगेन ये प्लांट ब्लूमिंग स्टार्ट कर देता है। इस प्लांट की सबसे खास बात यह है कि फ्लावर्स आते हैं, हम लोग कट कर देते हैं, उसके बाद फिर से एक ग्रोथ लेता है, फिर फ्लावर्स दोस्तों देता है और इस तरह से साल में चार पाँच बार हमें ये फुल फुल ब्लूमिंग इस तरह की दे देता है।
दोस्तों जैसे जैसे सर्दियों का मौसम आया, देखिए बिल्कुल लोटस के लिए फ्रोस्ट आ गया है। आप लोग देख सकते हैं कि इस पर कितनी ज़्यादा ओस पड़ी हुई है, ये देखिए। और पत्तों का हाल आप देख सकते हैं कि ब्लैक ब्लैक कलर के होते जा रहे हैं। अभी धीमे धीमे जैसे जैसे सर्दियाँ आएँगी, इसके सभी पत्ते गायब हो जाएँगे, यानी कि कट हो जाएँगे। और यहाँ देखिए अभी लक्ष्मी जी के लिए यहाँ पर एक लोटस की कली है, यहाँ भी है, जो कि अब ग्रोथ बहुत ही स्लो कर रही है। अगर मैंने अब इनका वेट किया दोस्तों तो प्लांट पे कोई बहुत क्षति हो सकती है। तो ये मैंने दिवाली के लिए बचा के रखी थी ये वाली, तो यही कली लक्ष्मी जी को हम लोग चढ़ाएँगे आज। और ये वाली कली मैं बढ़ने दूँगी। इस बार मैं ये देखना चाहती हूँ कि प्लांट की जो ग्रोथ है स्लो हो गई है, क्या वो स्लो ग्रोथ में भी फ्लावर को ब्लूम कर सकता है या फिर कलियाँ बनी रहती हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, हिबिस्कस ने तो इतनी खूबसूरती हमारे गार्डन में बिखेरी हुई है। येलो कलर का हिबिस्कस, रेड कलर का हिबिस्कस, ये दो कलर्स ऐसे हैं जो कि किसी भी फ्लावर में हो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं दोस्तों। और इतने ज़्यादा सुंदर फ्लावर्स खिलने लगते हैं कि हमारे गार्डन में पूरा अगर लाल पीले से भी सभी फ्लावर्स हों तो पूरा गार्डन बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। बात करें दोस्तों हम लोग सर्दियों के सर्दियों के मौसम में रोज़ की, तो रोज़ का तो समय है सर्दियों का। एक दोस्तों हमारा ये समय होता है रोज़ के खिलने का, जिसमें कि हम लोग प्रून करते करते रोज़ से फ्लावरिंग लेते रहते हैं। और एक है हमारा दोस्तों गोल्डन फ्लावरिंग टाइम रोज़ के लिए, जो कि हमारे फैब का या जनवरी के एंड का। सबसे ज़्यादा खूबसूरत टाइम हमारे जो ये रोज़ के प्लांट का होता है वो वही होता है हमारा जनवरी के एंड का और फरवरी का। और इस वक्त भी दोस्तों ये फ्लावर्स जो हमारे देसी रोज़ होते हैं, ये मानते नहीं है फ्लावरिंग करे बिना और बहुत सारी फ्लावरिंग करते हैं। हाइब्रिड फ्लावर्स की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो हाइब्रिड फ्लावर्स में भी रोज़ की कलियाँ बनती रहती हैं और इन कलियों को दोस्तों अगर आप अभी प्रून कर देते हैं और इनका लालच नहीं करते तो इनमें इतनी ज़्यादा अच्छी शूट्स निकलती हैं कि फरवरी में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। ये कलर मुझे इतना अच्छा लगता है दोस्तों कि मेरी प्रून करने की हिम्मत नहीं हुई और रोज़ के फ्लावर्स को मैंने खिलने दिया, क्योंकि अभी थोड़ा टाइम था तो इसीलिए मैंने इनकी प्रूमिंग प्रूनिंग नहीं की। और अब प्रूनिंग कर दूंगी जब ये फ्लावर्स खिल जाएंगे। उसके बाद फरवरी में बहुत ही ज़्यादा सुंदर शूट्स इसके अंदर निकलेंगी। देखिए कुछ शूट्स इसमें निकलने लगी है, कुछ कटिंग कर दी थी इसकी प्लांट की, और ये देखिए नई नई शूट्स इसके अंदर निकलने लगी हैं।
सर्दियों के सीजनल फ्लावर्स की अगर हम बात करें तो होते इतने सुंदर हैं दोस्तों, लेकिन बड़ा ही कम ब्लूम करते हैं, यानी कि बहुत ही कम समय तक हमारे गार्डन में रहते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर है हमारे ये डेलिया, और डेलिया कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं दोस्तों, और डेलिया में ढेर सारी कलियाँ हैं। डेलिया की ये ख़ास बात है कि अगर आप फ्लावर को दोस्तों ढेर सारे फ्लावर्स चाहते हैं तो पहले ही अपने प्लांट की पिंचिंग कर दें, और अगर आप लोग एक सिंगल थाल जैसा बड़ा फ्लावर चाहते हैं, थाल आप लोग दोस्तों जानते होंगे पूजा की थाली या आपकी प्लेट्स में बड़ी प्लेट्स, तो ये जो थाली जैसा फ्लावर आएगा आपके साइज़ का, तो वो आएगा दोस्तों विदाउट पिंचिंग। अगर आप पिंचिंग कर देते हैं तो ढेर सारी कलियां आएंगी और फ्लावर्स थोड़े छोटे ज़रूर हो जाएंगे, लेकिन इतनी क्वांटिटी में आएंगे दोस्तों कि आप लोगों के फ्लावरिंग कभी भी गार्डन में कम नहीं होगी। तो दोनों के अपने अपने एडवांटेज है। अगर आप पिंचिंग नहीं करना चाहते हैं और बड़ा फ्लावर चाहते हैं तो पिंचिंग मत कीजिए, और अगर लंबे समय तक अपने प्लांट को अपने गार्डन में देखना चाहते हैं तो पिंचिंग कर दीजिए। दोस्तों ये एक ऐसा समय होता है जिसमें कि हमारा गर्मियों के प्लांट्स और सर्दियों के प्लांट्स का क्लैश हो जाता है, जहाँ पर हमारे सर्दियों के फ्लावर्स भी खिलते हैं और गर्मियों के फ्लावर्स खिल के जो चुके होते हैं वो एंड ब्लूमिंग दे रहे होते हैं। तो यहाँ देखिए हमारा ये जीनिया खिल रहा है, इन्हें हम सर्दियों में भी आजकल उगा लेते हैं दोस्तों। सर्दियों में एक टाइम ऐसा था कि जीनिया का मतलब ही नहीं था, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज होता जा रहा है, सर्दियों में भी अब इतनी गर्मी हो जाती है, पड़ जाती है कि जीनिया सर्दियों में भी लोग खिला लेते हैं। लेकिन जीनिया का मज़ा सबसे ज़्यादा दोस्तों हमारी गर्मियों के समय में है। तो यहाँ देखिए जीनिया किस तरह ब्लूम हो रहा है, और जैसा कि मैंने आपको बताया सर्दी गर्मी दोनों के प्लांट्स का क्लैश होता है। तो देखिए अब हिबिस्कस भी खिल रहा है, डेलिया भी खिल रहा है, रोज़ भी खिल रहा है, मैरीगोल्ड भी खिल रहा है। तो देखिए कितने ज़्यादा हमारे ये जो फ्लावर्स हैं ये आपस में क्लैश कर जाते हैं और ब्लूमिंग जो होती है वो एकदम से डबल हो जाती है। गोरी चोरी भी हमारा खिल रहा है दोस्तों, हमारा मैरीगोल्ड भी खिल रहा है, क्रिसेंथेमम्स भी खिलने वाले हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा टाइम है जब हमारी जो ब्लूमिंग है वो बिल्कुल डबल हो जाती है। सो I hope दोस्तों आज का जो वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। दीपावली मनाइए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा खुशी। दोस्तों पहले तो खुद खुश होइए, अपने मन को खुश कीजिए। मैं ये वीडियो के एंड में एक बात कहना चाहूँगी सभी लोगों से जो जो मेरा वीडियो देखे, दोस्तों सबसे पहले अपने मन को अंदर से खुश कीजिए और उसके बाद खुशी बांटने की कोशिश कीजिए। जितना आप खुशी बांटेंगे ये दुनिया उतनी ही खुश रहेगी। क्योंकि दोस्तों आजकल के समय में जो दुनिया है वो ज़्यादा प्रसन्न नहीं रहती, प्रफुल्लित नहीं रहती और मन से खुश नहीं रहती।
क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो अपने आप को ही दोस्तों सबसे पहले दुखी रखते हैं। वो दुखी रहते हैं तो फिर वो दुखी बांट पाते हैं। तो दोस्तों इसीलिए खुद को खुश रखिए और फिर उसके बाद खुशी बांटिए। खुशी बांटने से हमारी पूरी जो दुनिया है वो सच में खुश रहेगी और पूरी तरह से खुश रहेगी। I hope दोस्तों आप लोगों को ये बात अच्छी लगी हो। अगर किसी को भी मेरी कोई भी बात दोस्तों ख़राब लगे कभी तो मैं उसके लिए तहे दिल से माफ़ी मांगती हूँ। लेकिन अगर अच्छी लगे दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके जाइए, लाइक कीजिए वीडियो को और साथ ही मेरा सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए दोस्तों, जिससे मेरे जो आने वाले अपडेट्स हैं वो आप तक समय से पहुंचते रहें। बाय गाइस, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ।